तो बेसिकली अभी हमारे इस नार्नोल के टूर में हम हैं चोर गुंबद के पास और चोर गुंबद की बात की जाए तो ये जमाल खान ने बनवाय था जो एक अफगान रूलर था तेरा सो क्यावन से तेरा सो अठावन के बीच में या मान लीजिये फिरोज शात्युगलक के टाइम मखवराई बनवाय था लेकिन ये उस वक्त शहर से काफी बाहर बनाया गया था जो लोग चोरी करते थे या खून खराबा करते थे उस तरीके के लोग यह रुखते थे इसल अच्छा करते हैं अच्छा करते हैं अच्छा करता हूं आपके कि अच्छा करते हैं अच्छा करते है अच्छा से लिए निए पर्मेक जाने अभी मखवरा कितना बचावाबो एक पडिशन चेक बाते हैं गोलो आज था फिर अंग्रेजो का आया और अंग्रेजोने भारत-पाकिस्तान को अगर दिया खैर उसका चोर कुमबत से कुछ लेना देना निहें लेकिन यहां पर भारत का एक्पिकेट हो गया हम चाहते हैं भारत पाकिस्तान फाइनल में खेले लेकिन गोरे यहां भी लगे हुए हैं हमें अलग करने के लिए सेमी फाइनल में हमारे सामने डटके कड़े होगे यह है बदनाम बारक 000 इस बेवकूप को आप इस्टा पे जाहिए और ठेर सारी कालियां दीजिए हैं यह मेरा पूर्णतान रोध आप से मतलब क्या ही जरूरत है या कुछ कर ले भाई कर लड़ किया मैसेज करें खासकर यहां पर डेफ्ट में लिखा हुआ है ऐसे ही मोनिमेंट को खराब करते रहो क्योंकि इस नाइस वेयर तो प्रमोट यह इस डाहिए गुल्ट अकोट आप यह सैचैनु किले खास like harder TV जोंकि इस भाई कर में और शनुक सार्णतान क किईएँ में थे माई.. बंद का रखा, I don't know why जिर्प A-grade Officers के लिए कुल बड़ा दिकारी तो common people के लिए यह नहीं कुलता है यह कहां कौन से norms में यह बात यह मुझे नहीं बता है but it is what it is जबाएं हमारी नारनोल की series में हम इस वक्त है हैं यह इबराहायम सूरे के मकपरे पर और इसको गुनवाय था शेर्षाशूरी ने शेर्षाशूरी का संबंद Näसे नारनोल जारियाना से भी माना जाता है कई लोग कहते हैं कि वो यहाँ पैदा हुए कई लोग कहते हैं कि उनका बच्पन यावीता था तो इस पे इस्टोरिकल मुद्दा है डिवेटेबल मुद्दा है लेकिन यह मकपरा उसके दादा जी का है जो 1540 से 45 के बीच बना था कई जंगा 1530 से 1540 के बीच बना बताया गया है और इसको आप देख सकते हैं कितना खुब अधर काशी देखिए इस पे पत्थर की कितनी पहतरीन तरीके से की गई है आजा अधर अधर लेके जखते हैं अधर आप नार्नोल में है नार्नोल आई या नार्नोल में किसी भी मोनुमेंट में आप विजिट करना चाहिए तो इसको अपनी प्रारिटी लिस्ट में अधर के अधर का विजाइन आपको क्या वता है तो इतने हैं खुबसूरत डिजाइन बना रहे जहां देखिए तो इस तरफ दर्माजा अधर की तरफ और या पिरनकास ही देखिए तो तो पुखलब बगद बखुट बारी ग्रिस्प बिल्कुल डिटेलिंग में काम किया ह वाइस मखबरे गबन मुझे मैं मतलब परसनल ये कहना चौमान आरनो सीरीज में मैंने तीन चार मखबरे और देखिए लेकिए वाकई में मस्ट विजिट है झालें ही जालें我 उ läuft पिर देखिए ए बारी ताह जौमान आ जलें चौमान आ रहा हाईस तो spinalश मेरे क्वा уже क्वा सांट जेखिए जखना चार में में मॉझे उना है जए जाजना ... झाल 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 यहां से बहुत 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 ही नहीं अभी तो काफी घर बन गए उस वक्त तो पूरी एक रावली इसकी रेंज दिखाई देती थी झाल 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 पीर तो इस वक्त जहां हम है यह है पीर तुरकमान्शा या हजरत तुरकमान्शा का मकबरा है यह यह 1137 के आसपास के पीर हुए हैं और इसकी याद में इसे बनवाया गया है और इसका बनाने का कर्म है वह बहुत सालों तक चलता रहा यह लगा लिजिए फिरोज्शा तुगलक के वक्त से शुरू हुआ था और ब्रिटिस काल तक इसका निर्मान में कुछ ना कुछ ना कुछ चेंजिस होते रहे यह तो शुरुआती मकपरा था जो फिरोज्शा उन्हों ने इसका भी कंस्ट्रक्टिस के बीच करवाया तो वक्त के अनुसार इसमें बदलाव होते रहे और यह बनता चला गया ऐसा कोई स्पेसिफिक डेट नहीं है कि यह उसी साल में बन करते हैं और यह जो मकपरा है शाह इबराहिम सूरी का जो मकपरा है उसके करते हैं